नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जब भी आपके पास कोई कुंडली आए तो उसे कैसे देखें, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हम लोग अक्सर कंफ्यूज कर जाते हैं कि हमारे पास कोई कुंडली आती है और ये समझ नहीं आता कि हम उसे देखें कैसे, उसमें क्या पॉइंट पे नजर हम लोग डालें जिससे कि हमें आइडिया लग जाए। तो कुछ पॉइंट्स मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताए थे, अगर आपने वो वीडियो ना देखे हो तो वो देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे कि कुंडली देखते वक्त क्या क्या पॉइंट हमें देखने चाहिए। आगे मैं कुछ पॉइंट्स आपको बताऊंगा कि क्या क्या पॉइंट्स हम और देख सकते हैं जब हम कुंडली देखते हैं तो क्या क्या पॉइंट हम लोग देखें। आयु का भी एक पॉइंट देख सकते हैं। किसी की अगर हमें कुंडली की परीक्षण करनी है तो ये भी एक देख सकते हैं कि उसमें उसकी आयु भी है या नहीं। देखिए, आयु निकालने के तो बहुत अलग से मेथड है, पिंडायु है, नैसर्गिक आयु है, अष्टक वर्ग के द्वारा है, बहुत तरह के मेथड्स हैं। उनको तो बताना यहाँ मुमकिन नहीं होगा और उनको बताना प्रीफरेबल भी प्रीफरेबल भी नहीं है, क्योंकि इसलिए नहीं है प्रीफरेबल क्योंकि वो चीज से बहुत एक्यूरेट तो आता नहीं है, लेकिन मन में कोई शंका सी रह सकती, इसलिए उन मेथड्स पे ना जाएं। बट हाँ, ये मेथड्स जरूर अवेलेबल हैं जिससे हम ये पता लगा सकते हैं कि इंसान दीर्घायु होगा, पूर्ण आयु होगा, मध्यम आयु होगा या अल्प आयु। पूर्ण आयु मीन्स के सौ साल का इंसान होगा, दीर्घायु मीन्स के सत्तर अस्सी से ऊपर होगा। इस तरीके से अल्प आयु मीन्स के जीरो से वो तो तीस से पैंतीस साल तक का होगा, उससे ऊपर पैंतीस साठ साल तक का मध्यम आयु होगा। तो ऐसे करके हम लोग आइडिया लगा सकते हैं कि इस इंसान की आयु कितनी। तो उसके लिए हमें क्या देखना चाहिए, उसके लिए देखने का बड़ा सिंपल सा तरीका है कि कुंडली में चार चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं। एक तो लग्न, लग्नेश, सूर्य एवं चंद्र। इन चार चीज को आप देखिए, अगर चारों चीज अच्छे हो, सूर्य किसी पाप प्रभाव में ना हो, सूर्य किसी पाप ग्रहों से ग्रस्त ना हो, दो या दो से अधिक पाप ग्रहों से ग्रस्त ना हो, इसी प्रकार चंद्रमा किसी पाप प्रभाव में ना हो, दो या दो से अधिक पाप ग्रहों से ग्रस्त ना हो, दो या दो से अधिक पाप ग्रहों के साथ बैठा ना हो, लग्नेश भी इसी प्रकार पाप प्रभाव में ना हो, तो अगर ये चारों चीज अच्छी हैं तो उस केस में आप कह सकते हैं कि ये इंसान पूर्ण आयु को प्राप्त होगा, सौ वर्ष से ऊपर, सौ या सौ वर्ष से ऊपर। लेकिन ऐसा होना बड़ा थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि चारों चीज बहुत अच्छी हो, लगन पे भी कोई बुरा इफेक्ट ना हो, लग्नेश पे भी ना हो, सूर्य चंद्रमा पे भी ना, बट होता है। लेकिन इनमें से अगर तीन अच्छे हो जाएं, यानी लग्नेश सूर्य और चंद्र अच्छे रहें, या लग्न सूर्य और चंद्र अच्छे हों। अच्छे होने का मतलब मैंने आपको वही बताया कि दो या दो से अधिक पाप ग्रहों के साथ बैठे ना हो, या दो या दो से अधिक पाप ग्रहों से ग्रस्त ना। पाप ग्रह कौन से होते हैं वो आप जानते हैं, सूर्य है, मंगल है, राहु है, केतु है, शनि, ये सारे पाप ग्रह कहलाते। तो अगर इनमें से तीन ग्रह अच्छे हैं, इनमें से तीन अच्छे हैं, लगन, लग्नेश, सूर्य एवं चंद्र, इनमें से अगर तीन अच्छे हैं तो इंसान दीर्घायु होता है, यानी उसकी उम्र पचहत्तर साल से अधिक होती है, पचहत्तर से सौ के बीच में उसकी उम्र होगी। आप आराम से उसको कह सकते हैं कि भाई आप दीर्घायु है, आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर किसी की कुंडली में लगन, लग्नेश और चंद्र तीनों पीड़ित, लगन भी पीड़ित हो, लग्नेश भी पीड़ित हो और चंद्र भी, चंद्र भी दो, दो या दो से अधिक पाप ग्रहों के प्रभाव में हो, उनके साथ बैठा हो, लग्नेश भी ऐसा ही हो, छठे आठवें बारहवें भाव में गया हो, पाप ग्रहों से ग्रस्त हो और लगन पे भी पाप ग्रहों की दृष्टि हो, दो या दो से अधिक पाप ग्रहों की दृष्टि हो या दो या दो से अधिक पाप ग्रह बैठे हो, तो हम कहेंगे कि हमारा लगन भी कमजोर है, लग्नेश भी कमजोर है और चंद्र भी कमजोर। ऐसे केस में अगर तीनों कमजोर है तो इंसान अल्प आयु का होता है। ये एक ध्यान रखने वाली बात है, अल्पायु और दीर्घायु कैसे हम लोग आइडिया लगा। अगर लंग लग्न लग्नेश सूर्य पीड़ित, लेकिन चंद्र अगर बली है, चंद्र का बहुत इंपॉर्टेंट, देखिए चंद्र इसलिए इंपॉर्टेंट भी है, कहते हैं चंद्रमा मनसो जात, चंद्रमा मन का कारक। अगर चंद्रमा किसी का मजबूत है तो इंसान अपनी विल पावर से बहुत कुछ जीत सकता है, और चंद्रमा किसी कमजोर है तो वो अपने आप ही डिप्रेशन में और एंजाइटी में आ जाएगा और उसके साथ प्रॉब्लम होनी शुरू, तो वो स्वास्थ्य को इनडायरेक्टली समाप्त कर। तो अगर किसी का लग्न लग्नेश सूर्य पीड़ित है लेकिन चंद्रमा बली, इन चार चीज में से तीन पीड़ित हैं पर चंद्रमा बली है, तो ऐसा इंसान मध्यम आयु को प्राप्त होगा, तो ये भी अच्छा है। तो इतना तो मिल ही जाएगा कुंडली के अंदर, चारों बलि मिल सकते हैं, चारों में से तीन बलि मिल सकते हैं और चंद्र बलि मिल सकता है। तो ये हम लोगों को देखना है कुंडली के अंदर। अब लगन लग्नेश सूर्य और चंद्र में से दो तो पीड़ित हो और दो अच्छे हो, ऐसा भी हो सकता है कि लगन अच्छा हो सूर्य अच्छा हो, लग्नेश और चंद्र पीड़ित हो, या लगन लग्नेश अच्छे हो सूर्य चंद्र पीड़ित हो। मतलब इनमें से कोई भी दो अच्छे कोई दो पीड़ित, पीड़ित के लिए वही कि पाप ग्रहों से ग्रस्त हो, पाप ग्रहों के साथ बैठे हो, छठे आठवें बारहवें भाव में बैठे हो, तो उस केस में इंसान दीर्घायु हो। तो ये थे आयु के कुछ नियम जो आपको बताए गए, जिससे कि आप मोटा मोटा आइडिया लगा सकते हैं कि चारों चीज मजबूत तो पूर्ण आयु, तीन अच्छे तो दीर्घायु, दो बुरे दो अच्छे तो भी दीर्घायु, लग्न लग्नेश चंद्र तीनों पीड़ित तो अल्पायु, लग्न लग्नेश सूर्य पीड़ित और चंद्र बली तो मध्यम आयु। ये आपको सिद्धांत समझ में आए गए होंगे। तो इन सिद्धांतों को जरूर कुंडली में याद रखें, इनसे बहुत आराम से परीक्षण करने में आपको सफलता मिले। इससे आने वाली वीडियो में मैं आपको राहु केतु के बारे में बताऊंगा कि राहु केतु क्या है और कैसे राहु केतु का फलित आपको कुंडली में देख के करना चाहिए, क्योंकि उसके फलित के ऊपर बहुत संशय बना रहता है, बहुत भ्रम बना। तो आशा करता हूं ये आपको समझ आया होगा। समझ आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा हम लोग नवंबर के महीने में एडवांस astrology का बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं। आप लोगों में से जो भी इंटरेस्टेड हो वो ज्वाइन कर सकता है, अपना नामांकन करा सकता है। धन्यवाद।